Hi friends, नमस्कार। Gautamee's Recipe में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके लिए Tuna Fish की रेसिपी लाई हूँ, जो कि मैरिनेटेड Tuna Fish Fry करके आपको दिखाने वाली हूँ। दोस्तों, बहुत सारे लोग जो है फ़िश खाना इसलिए पसंद नहीं करते कि उसमें ढेर सारे कांटे होते हैं। तो आज मैं आपको Tuna Fish खाने के बहुत सारे फ़ायदे बताने वाली हूँ और सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो वीडियो जो है बिना स्किप किए एंड तक देखते रहना। सबसे पहले मैंने यहाँ पर मिक्सर का जार लिया है, उसमें मैंने हरी धनिया ली है और साथ में मैंने 2 चम्मच जो है लाल मिर्च पाउडर लिया है, मैंने ढेर सारा लहसुन लिया है और स्वादानुसार नमक और आधा चम्मच जो है हल्दी पाउडर लिया है। पेस्ट बनाकर इसको जो Tuna Fish यानी कि कूपा फ़िश जो है अच्छे से धोकर इसको मैरिनेट करना है। इसमें मैंने जो है नींबू का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया है, क्योंकि Tuna Fish यानी कि कूपा फ़िश जो है ऑलरेडी खट्टी होती है, खाने के टाइम पे आपको खट्टी लगेगी। मिक्सर के जार में हमने जो मसाले ऐड करके पेस्ट बनाया था लहसुन और धनिया का, वो अच्छे से इसमें ले लेना है। हल्के हाथों से इसको मसाले से अच्छी तरीके से मैरिनेट कर लेना है, क्योंकि ये जो फ़िश है इसके जो है अलग अलग पार्ट्स जो है निकलने लगते हैं, टुकड़े निकलने लगते हैं। मैरिनेट करने से सारा फ्लेवर इसमें आ जाएगा। जैसे कि लहसुन मैंने इसमें ढेर सारा यूज़ किया है और धनिया, लाल मिर्च पाउडर, नमक, सॉल्टीनेस थोड़ा सा आ जाएगा। सारे इंग्रेडिएंट्स जो है इसमें अच्छे तरीके से डाले हैं मैंने। तो मैरिनेट करना बहुत ज़रूरी है, इससे टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा। दोस्तों, अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक करिए, क्योंकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको आ सके। फ़िश को मैंने अच्छे तरीके से मैरिनेट कर लिया है। लगभग 1 घंटा या फिर आधा घंटा मिनिमम आपको रखना है। अब हम दूसरी तैयारी करते हैं। एक खाली प्लेट लिया है। खाली प्लेट में मैंने यहाँ पर राइस फ्लावर यानी कि चावल का आटा मैंने 2 चम्मच लिया है, बड़े बड़े 2 चम्मच लेना है। अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ 1 चम्मच जो है सूजी यानी कि रवा। 1 चम्मच ही लेना है हमें, इससे ज़्यादा नहीं लेना है। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच जो है हल्दी पाउडर लिया है। Garam masala लिया है मैंने इसमें 1 चम्मच। 1 चम्मच मैंने नमक लिया है। ऑलरेडी हमने मैरिनेट करने के टाइम पे नमक ज़्यादा लिया था, तो हमें थोड़ा सा नमक लेना है। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। अब जो हमने मैरिनेट किया हुआ जो फ़िश था वो लेना है प्लेट। ये जो मिक्सचर हमने तैयार किया है, जो मैरिनेट किया हुआ फ़िश है, वो एक एक करके इसमें डिप करके साइड में रख देना है। दोस्तों, मैं आपको एक बात बता दूं, ये Tuna Fish खाने के जो फ़ायदे होते हैं, इसमें जो है विटामिन सी की मात्रा होती है। ये हार्ट के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होती है। जिस किसी के थायराइड के प्रॉब्लम है तो वो थायराइड जो है मेंटेन करने में ये मदद करती है, क्योंकि इसमें आयोडीन की मात्रा भी होती है। इम्यूनिटी स्ट्रांग बनाने में भी ये मदद करती है। तो अगर आप कूपा फ़िश खाना पसंद नहीं करते तो जल्दी से खाना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि ये सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है।
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ एक लाइक करके शेयर भी कर दीजिए। और हाँ, जिसने सब्सक्राइब नहीं किया तो वो सब्सक्राइब भी कर दीजिए और जिसने सब्सक्राइब कर दिया है उनके लिए thank you. एक एक करके हमें सारे जो टुकड़े हैं फ़िश के वो कोटिंग करना है। कोटिंग करने के लिए हमने यहाँ पर सूजी 1 चम्मच और राइस पाउडर जो लिया है, उसका ये कारण होता है कि फ़िश जो है राइस और सूजी के वजह से जो है कड़क होने लगती है, ऊपर क्रिस्पी और अंदर से जो है थोड़ा सा सॉफ्ट, तो खाने में भी मज़ा आएगा। ऊपर से थोड़ा सा क्रंची और अंदर से सॉफ्ट लगेगा। तो फ्लेम ऑन करके मैंने नॉन स्टिक का पैन इसमें रख दिया है। आप कोई भी पैन यूज़ कर सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं है। और पैन गर्म होने के बाद हम इसमें 1 चम्मच जो है तेल ऐड करेंगे और एक एक करके सारे जो है फ़िश के जो स्लाइसेस है इसमें रख देंगे। और डीप फ्राई नहीं करना है, शैलो फ्राई करना है हमें अच्छे तरीके से। 10 मिनट इस साइड में, 10 मिनट उस साइड में, मीडियम से लो फ्लेम में ही हमें इसे पकाना है। हाई फ्लेम बिल्कुल भी नहीं करना है। हाई फ्लेम अगर आप करोगे तो प्रॉपरली फ़िश हमारी कुक नहीं होगी, अनकुक रहेगी, ऊपर से जल जाएगी और नीचे अंदर से जो है वो कच्ची रहेगी। तो प्रॉपरली हमें कुक करना है, थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन फ़िश को प्रॉपरली कुक करना है। तो इस तरीके से हमने सारी जो फ़िश है वो प्रॉपरली कुक कर ली है। तो मैंने एक साइड में प्लेट लिया है और एक उसको अच्छे तरीके से सजाऊंगी। मुझे प्लेटिंग करना में मज़ा आता है तो मैंने इसे घर पे ट्राई करती रहती हूँ। तो देखिए अभी इस तरीके से मैंने क्या किया है, 2 डंठल लिए हैं धनिए के, इस साइड में ऐसे रखा है और राउंड राउंड जो है मैंने Onion काटे थे, ये दोनों साइड से मैंने इसे राउंड शेप में रखे हैं। एक एक करके हमने सारे स्लाइसेस इसमें फ्राई किए हुए अच्छे तरीके से रख देने हैं। I hope दोस्तों आपको मेरी जो वीडियो है वो पसंद आ रही होगी, तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा। और हाँ, सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए दोस्तों, क्योंकि अगर आपका ही सपोर्ट नहीं रहेगा तो मेरा चैनल आगे कैसे बढ़ेगा। जिन जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है उन लोगों की वजह से मैं यहाँ तक पहुँच पाई हूँ। इतने सारे व्यूअर्स मिले हैं मुझे। आप लोग मेरे वीडियो को देखते तो हो दोस्तों, लेकिन उसको सब्सक्राइब नहीं करते हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे भी क्लिक करिए, क्योंकि मैं नए नए और मज़ेदार रेसिपी आपके लिए ला सकती हूँ। I hope आपसे आप ये जो फ़िश है खाना स्टार्ट कर दोगे, क्योंकि इसमें सिंगल कांटा होता है, ज़्यादा कांटे की मात्रा नहीं होती है और सेहत के लिए भी बहुत अच्छी मानी जाती है। इम्यूनिटी बूस्टिंग पावर इसमें ज़्यादा होता है, ब्लड सर्कुलेशन होता है, हार्ट के लिए अच्छी होती है और थायराइड के लिए भी ये फ़िश जो है बहुत अच्छी होती है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, टेक केयर, फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.